हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम गणित के महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे जो आपके माध्य, बहुलक और माध्यिका से जितने भी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में बनते हैं उसी प्रश्न को आज हम हल करवाएंगे। और जो आज प्रश्न आपको हल करवाने हैं वाले हैं फ्रेंड्स, हंड्रेड परसेंटेज यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में छपेगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, जिससे आप माध्य, बहुलक और माध्यिका से यदि प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में छपता है तो उस प्रश्न को आप आसानी से और सिंपल तरीका से हल करके आएँ। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने यह पहला नंबर का सवाल है कि यदि निम्नलिखित बारंबारता बंडन का माध्य, ठीक है, माध्य बीस है तो P का मान ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, बहुलक, माध्य और माध्यिका से हर साल आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न पूछते हैं। जो आज प्रश्न करवाएंगे यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में छपेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके सामने हम पहले से ये देखिए, ये सवाल दिया है आपका कि संख्या और बारंबारता। देखिए संख्या यक्स का मान है पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, पी प्लस बीस और तेईस। यहाँ पे बारंबारता दिया है दो, तीन, चार, पाँच, पी और छः। इस प्रश्न को आप कैसे हल करेंगे? देखिए फ्रेंड्स, जब आपको माध्य ज्ञात करना होता है या समांतर माध्य ज्ञात करना है तो होता है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, यक्स गुणे यफ पहले ज्ञात करेंगे। अब देखिए यक्स गुणे यफ ज्ञात किए हैं तो इसका मतलब इसका इसमें गुणा करना है। देखिए पंद्रह को दो में करेंगे कितना होगा, पंद्रह दूना के तीस, सत्रह का तीन में करेंगे कितना होगा फ्रेंड्स, सत्रह त्याएँ इक्यावन, यहाँ पे इक्यावन हो जाएगा। उन्नीस का चार में करेंगे फ्रेंड्स कितना, उन्नीस चौको छिहत्तर होगा। फिर यहाँ पे देखिए P plus बीस में P पाँच पी का गुणा करना है। देखिए पाँच पी का P में करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच पी स्क्वायर हो जाएगा, प्लस पाँच पी का बीस में करेंगे पाँच दूना के दस, सौ पी हो जाएगा। अब छः का गुणा तेईस में करना है तो छः का गुणा तेईस में करेंगे कितना हो जाएगा, एक सौ अड़तीस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसके आगे आपको क्या करना है। अब यहाँ पे जब समांतर माध्य या माध्य ज्ञात करना होता है तो आपको बारंबारता जो दिया होता है उसका योग करना होता है। उसको दिखाते हैं सिग्मा एफ एक्स ज्ञात करेंगे। सिग्मा एफ एक्स, अब इन सबको जोड़े, देखिए तीन दो पाँच, पाँच और चार नौ, नौ में छः जोड़ दीजिए कितना होगा, पंद्रह होगा। तो यहाँ पे कितना लिखेंगे, पंद्रह, ठीक, और प्लस देखिए पाँच पी है तो इसको लिखेंगे पाँच पी, ठीक है। अब इसी तरह इसमें जितने भी अंक है जैसे तीस, इक्यावन, छिहत्तर, एक सौ अड़तीस, पहले इसको जोड़ लीजिए। चलिए जोड़ते हैं, देखिए ये जोड़ेंगे छः एक सात और ये आठ कितना होगा, पंद्रह, पंद्रह को पाँच लिखेंगे, ठीक, और यहाँ पे लिखेंगे सिग्मा एफ एक्स है friends, sigma F X, sigma का मतलब होता है कि इन सभी का योग। तो ये हो गया आपका पंद्रह, जब इसको जोड़ेंगे तो आपका आएगा दो सौ पंचानवे, कितना आएगा दो सौ पंचानवे, और प्लस देखिए पाँच पी स्क्वायर तो पाँच पी स्क्वायर लिख लीजिए, प्लस सौ पी है तो प्लस सौ पी कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है कि हमको माध्य ज्ञात करना है ना, तो यहाँ पे देखिए आप आइए, यहाँ पे लिखिए माध्य, ठीक है। अब देखिए माध्य बराबर क्या होता है, sigma F X upon sigma F होता है। देखिए अब माध्य को ही हम क्या कहते हैं फ्रेंड्स, समांतर माध्य। कभी कभी आपको समांतर माध्य लिखा दे देगा तो आपको समांतर माध्य कहिए या माध्य कहिए, ठीक है। देखिए समांतर माध्य कहिए या माध्य, दोनों का मतलब एक ही है। तो sigma F X upon sigma F आ गया। अब चलिए यहाँ पे मान रखते हैं, सिग्मा एफ एक्स का मान कितना दिया है, दो सौ पंचानवे प्लस पाँच पी स्क्वायर प्लस सौ पी, ठीक है। सिग्मा एफ एक्स का मान इतना है तो लिख लीजिए बटा के, सिग्मा एफ का मान कितना दिया है पंद्रह प्लस पाँच पी, ठीक है। अब देखिए सवाल आपको पूरा दिखाते हैं, कहा क्या है सवाल, एक बार देख लीजिए। देखिए सवाल में कह रहा है कि निम्नलिखित बारंबारता बंटन का माध्य कितना दिया है आपका, बीस दिया है। तो यहाँ पे जो माध्य लिखा है वहाँ पे कितना लिखना पड़ेगा आपको, यहाँ पे देखिए माध्य दिया है बीस, तो यहाँ पे लिख लीजिए बीस। अब फ्रेंड्स क्या करना है, इसका तिरिया गुणा की इसका इसमें करना है। देखिए इसका जब इसमें करेंगे, चलिए गुणा कर लेते हैं, चलिए एक बार लिख लेते हैं। देखिए बीस गुणा किसमें करना है, पंद्रह प्लस पाँच पी, ठीक है। अब देखिए इसको उतार लीजिए, दो सौ पंचानवे प्लस पाँच पी स्क्वायर प्लस सौ पी, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स गुणा कीजिए, जब इसका करेंगे बीस का पंद्रह है तो पंद्रह दूना के तीस, तीन सौ हो जाएगा, प्लस बीस का पाँच में करेंगे सौ पी हो जाएगा, बराबर ये दो सौ पंचानवे है, दो सौ पंचानवे लिखिए, प्लस पाँच पी स्क्वायर लिख लीजिए, प्लस सौ पी। देखिए सौ पी इस साइड भी है, सौ पी इस साइड भी है, तो इससे आप सौ पी से सौ पी काट देंगे, ठीक है। अब देखिए अंक को एक साइड रखिए, अक्षर को एक साइड। देखिए तीन सौ इधर रहने दीजिए, दो सौ पंचानवे को माइनस पचानवे करते तो माइनस दो सौ पंचानवे होगा, बराबर कितना है, पाँच पी स्क्वायर बच रहा है, यहाँ पाँच पी स्क्वायर लिख लीजिए। अब इसमें से घटाएंगे तीन सौ में से दो सौ पंचानवे तो आपका बचेगा पाँच, यहाँ पे हो जाएगा पाँच पी स्क्वायर। अब यहाँ पाँच को पक्षांतर कीजिए तो पाँच पक्षांतर करेंगे तो बटा में आएगा पाँच, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका पी स्क्वायर, देखिए पी से पी कटेगा तो बचेगा आपका एक, ठीक। यहाँ से आपको वर्ग हटाना तो क्या करेंगे, दोनों पक्षों का करड़ी ले लेंगे। क्या करेंगे, दोनों पक्षों का करड़ी ले लीजिए। तो एक का वर्गमूल क्या होगा, एक, वो भी होगा, वर्गमूल हमेशा प्लस माइनस में होता है। ये पी का स्क्वायर है तो पी आ जाएगा। यहाँ पे पी का मान कितना आया, प्लस माइनस एक, या प्लस भी हो सकता है या माइनस भी हो सकता है। तो फ्रेंड्स देखिए ऊपर आपको प्रश्न पहले दिखाते हैं, प्रश्न में पूछा क्या गया था।
देखिए यहाँ पे आपको प्रश्न पूछा गया था कि P का मान होगा, जो कि यहाँ पे P का मान कितना आया है फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ पे P का मान आया है आपका प्लस माइनस एक, और यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर होगा। तो इसी प्रकार से आपको बोर्ड के एग्जाम में, अब देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ प्रश्न देख लीजिए, अब इसके जगह पे जैसे यहाँ पे P लिखा है ना, अब इस P के जगह पे कभी आपको F दे सकता है, कभी आपको K दे सकता है, कभी आपको यक्स दे सकता है, कभी Y दे सकता है। इतने अक्षर आपको बोर्ड के एग्जाम में देखने को मिलेंगे इस P के जगह पे। P की जगह पे F, K, X, Y कोई भी एक अक्षर दे के आपको इस तरह आपको प्रश्न पूछ लिया जाता है बोर्ड में। हर साल आपको बता दें फ्रेंड्स कि हर साल बोर्ड के एग्जाम में समांतर माध्य से और माध्यिका से बहुलक से सवाल आते हैं। तो फ्रेंड्स ये सवाल आपको तो क्लियर हो गया होगा कि माध्य से या समांतर माध्य से प्रश्न पूछता है तो किस प्रकार से पूछेगा और कैसे हल करना है, ठीक है। चलिए अब अगले सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है आपका कि निम्नलिखित बारंबारता बंटन की माध्यिका आपको ज्ञात करना। देखिए फ्रेंड्स, इसके पहले आपको बताया है कि माध्य कैसे निकाला जाता है, अब बताएंगे कि माध्यिका कैसे निकाला जाता है। फ्रेंड्स ये आपके सामने सवाल है, इस सवाल में आपको बस एक खाना याद करना पड़ेगा कि संचयी बारंबारता निकालना पड़ता है आपको। देखिए फ्रेंड्स, आपको संचयी बारंबारता निकाल के बताते हैं कि संचयी बारंबारता किस प्रकार से निकाला जाता है। फ्रेंड्स देखिए, जो यहाँ पे संख्या है इसको इसी प्रकार लिखा जाता है, इसको इसमें जोड़ेंगे यानी छः प्लस नौ कर लीजिए, कितना हो जाएगा आपका पंद्रह होगा। पंद्रह में आप क्या करेंगे, फिर बारह जोड़ेंगे, सत्ताईस हो जाएगा। सत्ताईस में आप आठ जोड़िए, सत्ताईस में आप क्या कीजिए फ्रेंड्स, आठ जोड़ लीजिए तो हो जाएगा आपका पैंतीस। पैंतीस में आप पंद्रह जोड़िए, ठीक है, तो आपको होगा पचास। देखिए क्या करना है, पहले इसको यहाँ पर उतारना, इस छः को नौ में जोड़ लीजिए, जितना आए पंद्रह को इसमें जोड़िए, जितना आएगा सत्ताईस को यहाँ पे इसको जोड़ना है, पैंतीस में पंद्रह, इस तरह जोड़ लीजिएगा। अब आया आपका पचास। तो अगला स्टेप में आपको क्या करना है कि आपको यन का मान यानी जितना बारंबारता यह दिया है सभी का योग ज्ञात कीजिए। तो देखिए यन बराबर क्या हो जाएगा, सभी का योग यानी छः नौ बारह आठ पंद्रह जोड़ेंगे तो आपका आएगा पचास। अब देखिए फ्रेंड्स, हमको कैसे पता चला पचास आएगा, तो देखिए संचयी बारंबारता जितना जोड़ने पे यहाँ पे आता है वही यहाँ पे इन सभी का योग करने पे आता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, अगला स्टेप में आपको क्या करना है कि एन बाई टू ज्ञात करना पड़ेगा। अब एन का मान कितना है पचास और बटा के दो भाग देंगे कितना आएगा पच्चीस, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स, अब जो पच्चीस आया है, जो संचयी बारंबारता ये आपका है, ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए संचयी जो बारंबारता है आपका आया है एन का मान पच्चीस। अब ये पच्चीस, इसमें देखिए कि पच्चीस से बड़ी संख्या कौन सा है, तो पच्चीस से बड़ी संख्या देखेंगे तो आपका आएगा सत्ताईस। पच्चीस से बड़ी संख्या कौन सा है सत्ताईस। जब सत्ताईस आए तो आप इसको इस प्रकार से घेर दीजिए, ठीक है। देखिए घेर देंगे। अब घेरने के बाद देखिए यहाँ पे आपका ये एफ का मान है, ये आपका एफ का मान होगा, ठीक है। फिर इसके बाद आपको देखिए इसके पहली वाली जो संख्या होगा, इसके पहली वाली संख्या जो होगा कैपिटल एफ का मान होगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये जो मान होता है ये आपका एल वन का मान होता है और ये एल टू का मान होता है, ठीक। अब इन्हीं सभी को यहाँ पे लिख लेते हैं पहले कि एल वन का मान कितना है, एल टू का मान कितना है। देखिए एल वन का मान आपका है बीस, एल टू का मान है आपका है तीस, स्मॉल एफ का मान है आपका बारह और कैपिटल एफ का मान कितना है आपका पंद्रह और एन का मान तो पता है पचास है। अब चलिए माध्यिका का फार्मूला लिखते हैं। देखिए माध्यिका बराबर फार्मूला होता है, आपको फार्मूला याद रहना चाहिए तभी सवाल आप मैथ का लगा सकते हैं। माध्यिका बराबर होता है आपका फार्मूला कि L one plus L two minus L one upon small F N by two minus capital F. अब बस इसमें क्या करना है, मान रख लीजिए। एल वन का मान है बीस, एल टू यानी कि तीस माइनस बीस कर लीजिए, स्मॉल एफ का मान है बारह, बारह कर लीजिए, एन बाई टू कितना, एन का मान है पचास तो पचास और बटा के दो माइनस कैपिटल एफ का मान पंद्रह है तो पंद्रह कर लीजिए। अब इसी को हल कीजिए। देखिए फ्रेंड्स अब हल करके आपको बताते हैं। देखिए यहाँ पे बीस होगा, यहाँ पे से घटाएंगे तो दस बटा के बारह होगा, यहाँ भाग देंगे पच्चीस माइनस पंद्रह आएगा, यहाँ पे बीस और प्लस दस बटा के बारह, पच्चीस में से पंद्रह घटाएंगे तो आपको बचेगा दस। देखिए अब दो पाँचे दस, दो छः का बारह, देखिए दो तीन छः, दो पाँचे दस। चलिए यहाँ पे लिख लीजिए आप, यहाँ पे होगा बीस प्लस पाँच के पाँच में करेंगे गुणा पचास, पच्चीस बटा के तीन भाग दे लीजिए। देखिए बीस प्लस भाग देंगे कितना होगा, तीन आठ चौबीस और तीन यानी आठ दशमलव तीन तीन। अब बीस में आठ दशमलव तीन जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा, अट्ठाईस दशमलव तीन तीन। और यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका उत्तर होगा। तो माध्यिका कितना आया आपका फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे माध्यिका कितना आया आपका, माध्यिका आया आपका अट्ठाईस दशमलव तीन तीन और यही आंसर होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से सवाल को यहाँ पे लगाना है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका अगला नंबर का सवाल है, देखिए फ्रेंड्स ये आपका तीसरे नंबर का सवाल है, कौन सा है, तीसरा नंबर, ठीक है। निम्नलिखित बारंबारता बंटन का एक समाज में प्रतिदिन तीस घरों में दूध की व्यय दर्शाता है। आपको इसमें ज्ञात क्या करना है, बहुलक ज्ञात करना है कि इसका बहुलक क्या होगा, ये आपके सामने सवाल है। अब देखिए बहुलक वाले सवाल को किस प्रकार से लगाते हैं। यहाँ पे दिया है प्रतिदिन दूध का व्यय जो वर्ग अंतराल में जीरो से तीस, तीस से साठ, साठ से नब्बे, नब्बे से एक सौ बीस, एक सौ बीस से लेकर एक सौ पचास। फिर यहाँ पे दिया है घरों की संख्या पाँच छः नौ छः चार।
इसमें क्या करना है फ्रेंड्स कि जो घरों की संख्या है इसमें देखना है कि कौन सी सबसे बड़ी संख्या है, ठीक है। इसमें सबसे बड़ी संख्या देखिए घरों की संख्या का मतलब हुआ कि बारंबारता दिया है, ठीक है। ये आपको क्या दिया है, बारंबारता। इस बारंबारता में देखेंगे सबसे बड़ी संख्या कौन है, तो सबसे बड़ी संख्या देखेंगे तो नौ है। जब नौ है तो इसको इस प्रकार से आप घेर लीजिए, क्या करेंगे, घेर लेंगे। अब देखिए जब इसमें घेरे हैं तो ये आपका जो होगा एफ वन का मान होता है। एफ वन से पहले वाली जो संख्या होगा एफ नॉट होता है। अब एफ नॉट के बाद जो संख्या होता है एफ टू होगा, ठीक है। और इधर जो होता है ये एल वन होता है, ये एल टू होता है। अब देखिए फ्रेंड्स इसमें आपको पहले लगाना क्या, पहले इसको लिख लेते हैं दिया क्या है। यहाँ पे देखेंगे तो एल वन का मान दिया है आपका साठ, एल टू का मान दिया है नब्बे, ठीक है। फिर एफ नॉट का मान दिया है आपका छः, एफ वन का मान हो गया नौ, ठीक है। फिर इसके बाद एफ टू का मान हो गया आपका छः। इस प्रकार लिखने आना चाहिए। चलिए फार्मूला लिखते हैं, फिर इसके बाद आपको बताते हैं कि क्या ज्ञात करना है। देखिए बहुलक का फार्मूला आपका होता है, बहुलक, बहुलक का फार्मूला होता है स्मॉल एल प्लस, ठीक है, ये होता है F one minus F naught upon two F one minus F naught minus F two कोष्ठ बंद और गुणे स्मॉल एच। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या करना है आपको, चलिए आप सवाल लगाते हैं। एल वन का मान होता है कि निम्न सीमा, यानी एल वन का, एल का मान होता है कि निम्न सीमा। तो देखिए इसमें आप जब देखेंगे तो ये आपका क्या होता है, निम्न सीमा एल का मान होता है। देखिए यहाँ पे बताते हैं आपको, ये जो मान आया है ना तो इसमें ये निम्न सीमा होता है, ये उच्च सीमा होता है। तो यहाँ पे पहले वाला जो होता है स्मॉल एल का मान होता है, जिसे हम एल वन भी कहते हैं, ठीक है। और देखिए यहाँ पे आपको फार्मूला में एच भी प्रयोग है, तो एच का मतलब क्या होता है, एच का मतलब होता है कि इस वर्ग अंतराल का, यानी इसमें कितने का अंतर होता है, तो यही वर्ग अंतराल होता है। चलिए आपको लगा के बताते हैं। देखिए यहाँ पे एल का मान आपका आया है कितना, साठ रख लीजिए, प्लस एफ वन का मान कितना है नौ, माइनस एफ नॉट का मान कितना है छः, अपान टू गुणे एफ वन का मान कितना है आपका नौ, माइनस एफ नॉट का मान है, एफ नॉट का मान है छः, माइनस एफ टू का मान है छः, कोष्ठ बंद गुणे एच का मान कितना हुआ फ्रेंड्स, तो इन दोनों का अंतर जो नब्बे और साठ आया है, यहाँ पे नब्बे और साठ, इन दोनों का अंतर कितना, नब्बे में साठ घटाएंगे तो कितना बचेगा तीस, यहाँ पर रख लीजिए तीस। अब इसी को गुणा भाग करके हल कर लीजिएगा। चलिए हल करते हैं। देखिए साठ प्लस नौ में छः गया कितना बचेगा तीन, देखिए नौ दूना के अट्ठारह, इसको छः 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 क्या है माइनस माइनस जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, छः छः बारह हो जाएगा, और गुणे कितना हो जाएगा तीस।
यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आपका है साठ प्लस तीन बटा का अट्ठारह में से जाएगा तो छः बचेगा, गुणे तीस हो जाएगा। देखिए छः कम छः छः पचे तीस, यहाँ पे लिखते हैं तो यहाँ पे साठ होगा प्लस पाँच तीन पंद्रह होगा। अब इसको जोड़ लेते हैं फ्रेंड्स, तो साठ पंद्रह जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आपका पचहत्तर होगा। और यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका बहुलक होगा। तो बहुलक कितना हुआ फ्रेंड्स, बहुलक, तो बहुलक कितना है आपका पचहत्तर, और यही आंसर हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स कितना सिंपल तरीका से आप बहुलक हुआ, माध्य एवं माध्यिका हुआ। फ्रेंड्स यदि आप इन जो तीन सवालों को बताएं, यदि आप इन तीनों सवालों को लगा लेते हैं तो आपके बोर्ड के एग्जाम में और यही सेम टू सेम प्रश्न यदि आते हैं तो आप हंड्रेड में हंड्रेड, सत्तर में सत्तर आपको कोई लाने से नहीं रोक सकता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।